Hello everyone, कैसे हो आप सभी लोग। Welcome to the last analysis video of 2020। ठीक है, इस वीडियो में सिलेक्शन पोस्ट फेज 8 का एनालिसिस करेंगे, Hard shift और Easy shift का। ठीक है, कौन सी शिफ्ट हार्ड थी, कौन सी शिफ्ट ईजी थी, Normalisation किस तरीके से होगा। बहुत लिमिटेड डेटा हमारे पास आया, लगभग 1900 लोगों का ही डेटा था। सिलेक्शन पोस्ट के कम ही लोग जुड़े हुए हैं, लेकिन आप लोगों की रिक्वेस्ट थी कि सर एनालिसिस कर दो, इसलिए मैंने डेटा कलेक्ट किया और मैं आपका एनालिसिस भी दे रहा हूँ। ठीक है, डजेंट मैटर कम लोग देखें, लेकिन थोड़ा बहुत आइडिया लगेगा। बहुत ज़्यादा डेटा नहीं है कि मैं आपको कह सकूँ कि हाँ ट्रेंड्स ऐसे ही रहेंगे, it can change. लेकिन जिन लोगों ने मेहनत करके डेटा दिया उन लोगों के लिए सिर्फ मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे मैट्रिकुलेशन लेवल की, तो चार शिफ्ट्स, चार डेज में हमारा एग्जाम हुआ था, 6 नवंबर, 9 नवंबर, 10 नवंबर एंड 14 नवंबर। 6 नवंबर का हमारे पास एक सौ एक सौ ग्यारह लोगों का डेटा आया, 9 नवंबर का सिर्फ 30 लोगों का डेटा मिला, 10 नवंबर का हमें एक वन सिक्सटी सेवन लोगों का डेटा मिला और 14 नवंबर को 55 लोगों का डेटा सिर्फ। अगर मैं बात करूं ओवरऑल जो एवरेज स्कोर था हमारे पास 6 नवंबर की शिफ्ट में 120 था, 9 नवंबर की शिफ्ट में 114, 10 नवंबर की शिफ्ट में 114 और 14 नवंबर की शिफ्ट में हमारे पास 119.46 एवरेज स्कोर रहा। तो यहाँ पे ये दो शिफ्ट हैं, इसमें डेटा बहुत ही कम है, तो थोड़ा बहुत ही फ़र्क है शिफ्ट्स में। एक तो मेजर चेंज हमें यहाँ पे कोई भी देखने को नहीं मिला, 4-5 नंबर, ठीक है, 6 नंबर, इतने का फ़र्क रहा। अगर आप एवरेज मैक्सिमम स्कोर भी देखते हो तो मैक्सिमम स्कोर देखो, आप ये देखोगे यहाँ पे एवरेज स्कोर इन दोनों शिफ्ट में हमारे पास ज़्यादा है, इन दोनों शिफ्ट में लगभग सेम सा है, तो 6 नंबर का गैप है ना। मैक्सिमम स्कोर में भी ये गैप आपको दिखेगा। 6 नवंबर की शिफ्ट में जो हमारे पास मैक्सिमम स्कोर गया वो 174 मार्क्स गया है। 9 और 10 नवंबर की शिफ्ट में जो एवरेज स्कोर है वो एक सौ बावन के आसपास है, एक सौ बावन, एक सौ तिरपन, और 14 नवंबर की शिफ्ट में भी एवरेज स्कोर इससे थोड़ा बढ़ गया 160। तो ये थोड़ा थोड़ा गैप यहाँ पे दिख रहा है। अगर मैं बात करता हूँ हायर सेकेंडरी लेवल पे, तो 6 नवंबर की शिफ्ट में 70 लोगों ने सर्वे में पार्ट लिया था, जिसका एवरेज स्कोर था 113.46, जिसमें हाईएस्ट स्कोर का स्कोर था 168.5। नौ नवंबर की शिफ्ट में 60 लोगों ने पार्ट लिया था, यहाँ पे इनका जो एवरेज स्कोर रहा है शिफ्ट में 121.78 था, मैक्सिमम स्कोर था 165.5। 10 नवंबर की शिफ्ट में 273 लोगों ने पार्टिसिपेट किया था, एवरेज स्कोर था 115.2 और मैक्सिमम स्कोर था 155। 14 नवंबर की शिफ्ट में 59 लोगों ने पार्ट लिया था, इसमें एवरेज स्कोर काफ़ी ज़्यादा अच्छा गया है, इसमें एवरेज स्कोर 140.3 गया है और जिसमें मैक्सिमम स्कोर गया है 178.5। तो हम कह सकते हैं कि 14 नवंबर की शिफ्ट यहाँ पे ईजीएस्ट शिफ्ट रही है हायर सेकेंडरी लेवल एग्जामिनेशन में। अब Normalisation भी होता है स्टेनो क्या कहते हैं सिलेक्शन पोस्ट एग्जामिनेशन में, तो अगर आपका Easy shift में पड़ा है तो आपके मार्क्स लगभग सेम से रहेंगे, थोड़ा सा डिक्रीज भी कर सकते हैं, और अगर मैं Hard shift में आपका एग्जाम पड़ रहा है तो आपके मार्क्स इंक्रीज करेंगे। ठीक है, तो इन तीनों शिफ्ट में आप एडवांटेज मिल जाएगा। इसी तरीके से हम देखें तो ये मैट्रिकुलेशन लेवल पे तो ज़्यादा फर्क पड़ नहीं रहा, डेटा बहुत लिमिटेड है वैसे भी, और बहुत ज़्यादा चेंज यहाँ पे देखने को मिल नहीं रहा। 6 नंबर का फ़र्क है, 6 नवंबर और 14 नवंबर की शिफ्ट में लोगों का स्कोर थोड़ा सा ज़्यादा है।
तो नौ और दस नवंबर की शिफ्ट में लोगों को थोड़ा एडवांटेज मिल सकता है। अगर ग्रेजुएशन पे लेवल पे बात करूँ तो यहाँ पे मैक्सिमम लोगों ने सर्वे में पार्ट लिया था। नौ नवंबर की शिफ्ट से हमारे पास फाइव थर्टी सिक्स एस्पिरेंट्स थे, दस नवंबर से फोर फिफ्टी एट और चौदह नवंबर से एक सौ दो एस्पिरेंट्स थे। इनमें जो एवरेज स्कोर था एस्पिरेंट का, नौ नवंबर की में one twenty one point five six था, दस नवंबर की में one four one four point six four था और चौदह नवंबर की में एक सौ बाईस था। तो तीनों शिफ्ट को अगर मैं कंपेयर करता हूँ तो दस नवंबर की शिफ्ट में जो लोग स्कोर कर रहे हैं वो हमारे पास मिनिमम है, तो इस शिफ्ट में थोड़ा एडवांटेज मिल सकता है। आप मैक्सिमम स्कोर में भी अगर चेक करते हो तो चौदह नौ नवंबर और हमारे पास फोर्टीन नवंबर की शिफ्ट में लोगों का जो मैक्सिमम स्कोर है वो एक सौ तिहत्तर, एक सौ सत्तर तक जा रहा है, जबकि दस नवंबर की शिफ्ट में एवरेज जो मैक्सिमम स्कोर है वो काफ़ी कम है। ठीक है, तो यहाँ पे इस शिफ्ट को दस नवंबर वाली शिफ्ट में एडवांटेज मिल सकता है। छः नवंबर का ग्रेजुएशन लेवल पे एग्जाम हुआ था या नहीं हुआ था मुझे श्योरिटी नहीं है, क्योंकि सात ही लोगों ने डेटा दिया। ठीक है, हो सकता है उनका हुआ हो, और जो एवरेज स्कोर था इसमें सात लोगों का इतना था और मैक्सिमम स्कोर सिर्फ इतना था। लेकिन यहाँ से कुछ सात लोगों के स्कोर से तो कुछ भी पता लगाना मुश्किल है। पिछले में यहाँ पे तीस पचास हैं, तो इनमें भी थोड़ा मुश्किल होता है। कम से कम दो सौ तीन सौ लोगों का डेटा हो एक पर्टिकुलर शिफ्ट में तो कहना थोड़ा आसान होता है। तो इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। बाकी इसकी जो कंपाइलेशन है सिलेक्शन पोस्ट की वो मैंने Telegram चैनल पे अपलोड करी दी थी। कोई फेस नाइन नाइन का एग्जामिनेशन देगा फ्यूचर में जब फॉर्म निकलेगा तो आपके काम आएगा, तो वो आप वहाँ से देख सकते हो। अभी एनआर रीजन से एक वैकेंसी भी कम कर दी गई है, तो SSC की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके आप देखना सिलेक्शन पोस्ट की एक वैकेंसी कम हो चुकी है एनआर रीजन से, तो वो चेक कर लेना एक बार। तो वैकेंसी बीच बीच में सिलेक्शन पोस्ट में काफ़ी घटा देते हैं, तो ये थोड़ी प्रॉब्लम है। बाकी दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की एग्जीक्यूटिव की आंसर की आ गई थी, Stenographer की आंसर की आ गई थी। Telegram चैनल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप उस फॉर्म को भर देना, उसमें अपने आंसर की अपलोड कर देना, जिससे कि मैं कंपाइलेशन बना के आपको Telegram चैनल पर प्रोवाइड कर पाऊँ। ठीक है, तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिए गए हैं, उसे फिल करके अपलोड कर देना अपनी आंसर की। बाकी लोगों के काम आएगा, फ्यूचर में जब एग्जाम्स होंगे तो उन्हें previous year कॉपीज आसानी से एक्सेसिबल हो जाएंगी। आगे बढ़ता हूँ, Telegram चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप ज्वाइन कर सकते हो। मैं कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री फ्री आपको unacademy पे पढ़ा रहा हूँ फ्री क्लासेस की फॉर्म में। तीन पार्ट हो चुके हैं, चौथा और पांचवा पार्ट कल आएगा। एक दो बजे क्लास होगी, एक आठ बजे क्लास होगी, तो वो क्लासेस आप देख सकते हो। ठीक है, कंप्लीट क्वांट कोर्स आपको मेरा रिकॉर्डेड फॉर्म में unacademy पे आप एक्सेस कर सकते हो। ठीक है, और मेरी लाइव क्लासेस दो से चार होती है। अगर आप लाइव कुछ पढ़, लाइव पढ़ना चाहते हो या फिर कुछ पूछना चाहते हो, प्लस के मेंबर दो से चार पूछ सकते हैं। बाकी लोग फ्री क्लासेस में जो मेरी फ्री क्लासेस होती है वहाँ पे जो भी पूछना है आप लाइव पूछ सकते हो। ठीक है, तो यही है। बाकी unacademy से किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आरबी टेन कोड यूज कर सकते हो, मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। इंडिया के टॉप एजुकेटर्स आपको unacademy में पढ़ा ही रहे हैं और आज इकतीस तारीख है, आज से प्राइस हाइक हो जाएगा। रेफरल कोड है आरबी टेन, ये याद रखना है। किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो unacademy से तो ये कोड अप्लाई करें और मैक्सिमम डिस्काउंट आपको वहाँ पे मिल जाएगा। सो, इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, छोटा सा एनालिसिस था, साल का आखिरी एनालिसिस था। जल्दी मिलेंगे नई वीडियो में नई चीज़ों के साथ, नए साल की बहुत अच्छे तरीके से शुरुआत करेंगे। तब तक के लिए bye bye, take care and जय हिंद।